Hello everyone, welcome back to ssc mathon. Co-ordinate geometry previous year का क्वेश्चन सीरीज का क्वेश्चन है ये। Ssc CGL TR 2 2019 में आया हुआ था, मतलब 2020 में आया था, 16 ग्यारह 2020 में। What is the area of the triangle formed by the graph of the equation 2x plus 5y minus 12 equals to 0 and x plus y equals to 3, y equals to 0? दो समीकरण दिया हुआ है, two x plus five y ये इक्वेशन दिया हुआ है और y equals to 0 है कि ये सब समीकरण द्वारा जो स्ट्रेट लाइन होता है उसके द्वारा निर्मित त्रिभुज में क्षेत्रफल कितना होगा वर्ग इकाई में हमें पूछा गया है। तो देखते हैं कितना हो जाएगा सर। सर एक इक्वेशन क्या दिया हुआ है sir, two x plus five y equals to twelve, two x plus five y equals to twelve दिया हुआ है, ठीक है। एक काम करते हैं, इसको इंटरसेप्टेड फॉर्म में लेकर आते हैं, मतलब एक्स बटा ए प्लस वाई बटा बी इक्वल्स टू वन। तो ये क्या होता है सर, इंटरसेप्टेड फॉर्म, ये एक्स एक्सिस में स्ट्रेट लाइन, ये एक्स एक्सिस को ए जीरो पॉइंट पे छेद करता है एंड वाई एक्सिस को जीरो बी पॉइंट पे छेद करता है। तो क्या हो गया, ये एक इक्वेशन हो गया। अब देखो सर एक चीज़ इसी फॉर्मेट में अगर चेंज करेंगे तो क्या क्या मिल जाएगा सर, इसी फॉर्मेट में चेंज करते हैं तो एक्स बटा बारह बाई दो मतलब छः प्लस वाई बटा बारह बाई पाँच इक्वल्स टू कितना वन। तो एक्स एक्सिस को कितना छः जीरो, वाई एक्सिस को कितना जीरो बारह बटा पाँच। तो ये कि दो से ज़्यादा है, याद रख लेना, दो से ज़्यादा क्यों बोला है मैंने आपको, ये आपको काम में आ जाएगा। दूसरा वाला पॉइंट कौन सा है, एक स्ट्रेट लाइन कौन सा है, x plus y equals to three, जो एक्स एक्सिस को x by three plus y by three equals to one, मतलब एक्स एक्सिस को थ्री जीरो, एक्स एक्सिस को थ्री जीरो एंड वाई एक्सिस को जीरो थ्री पॉइंट पे छेद करता है। And y equals to zero, y equals to zero मतलब एक्स एक्सिस होता है, एक्स एक्सिस में वाई इक्वल्स टू जीरो होता है एंड एक्स वाई एक्सिस में एक्स इक्वल्स टू जीरो होता है, ठीक है। ये बहुत ही आसान सा सवाल है, कैसे हो जाएगा सर, देखिए आपको क्यों आसान लगेगा। एक कोऑर्डिनेट ले लेते हैं, जो एक्स एक्सिस को सिक्स जीरो, एक स्ट्रेट लाइन सिक्स जीरो, ये सिक्स है तो ये थ्री है, याद रख लेना, ये six zero and Y axis को तो दो से ज़्यादा, तो दो से दो से भाग करते इसको दो तीन, ये दो है तो ये तीन होगा, तो दो से ज़्यादा हो जाएगा, मतलब यहाँ पे छेद करता है, तो एक स्ट्रेट लाइन ऐसे ले लिया। ये बारह बटा पाँच, ये समझ समझने के लिए है, इसीलिए इतना डिटेल में आपको बोल रहा हूँ, नहीं तो इक्वेशन बहुत जल्दी हो जाता। अब देखो दूसरा कौन सा पॉइंट है सर, थ्री जीरो, थ्री जीरो पॉइंट है ये वाला स्ट्रेट लाइन, और एक पॉइंट है कौन, कौन सा जीरो थ्री, तो ये वाला पॉइंट, ठीक है। तो ये थ्री जीरो एंड जीरो थ्री, तो ये वाला ट्रायंगल के एरिया निकालने के लिए बोला गया है, ठीक है, ये वाला ट्रायंगल के। तो ये पॉइंट कैसे मिलेगा सर, इंटरसेक्शन इन दोनों में से छेद बिंदु निकाल लो, कौन से बिंदु में छेद करता है दोनों ने, देखते हैं कौन से वाला पॉइंट पे छेद करता है। तो two x plus five y equals to बारह और x plus y equals to three, ठीक है। तो two x plus two y equals to six कर लेते हैं, तो यहाँ से एक्स को हटाओ तो कितना आ रहा है sir, three y equals to बारह छः, तो वाई इक्वल्स टू टू। अगर वाई इक्वल्स टू टू मिल जा रहा है, एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा सर, एक्स का जरूरत भी नहीं है फिर भी कर लो, एक्स इक्वल्स टू वन, देखो टू एक्स इसमें पुट करो, एक्स इक्वल्स टू वन, तो पॉइंट आ गया वन टू। क्यों जरूरत नहीं है सर, हमें बेस मालूम है, ट्रायंगल का हाइट क्या है सर, ये वाई एक्सिस का वैल्यू है, ये वाई एक्सिस का वैल्यू कितना मिल गया, दो मिल गया। बेस कितना है सर, थ्री है, तो एरिया कितना हो जाएगा सर, हाफ इंटू एरिया कितना हो जाएगा sir? Sir half into base मतलब थ्री इंटू हाइट मतलब दो, तो दो दो कट गया तो तीन, तो तीन square unit is the correct answer, option number C. Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.